अस्सलामुअलैकुम। तो आज जो मैं एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो है French visa के रिलेटेड, जो लॉन्ग टर्म visa जो होता है मोर देन 90 डेज़ या स्टूडेंट visa इन जनरल, तो वो मैं जो है आप बताने जा रहा हूँ कि आप वो कैसे अप्लाई कर सकते हो। तो उसके लिए जो है आपको कैंपस फ्रांस वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, जो कि एक, एक एजेंसी है जिसके थ्रू जो है आपको ये process स्टार्ट करनी पड़ेगी। तो ये जो आप अभी मेरे सामने वेबसाइट देख रहे हो, तो ये कैंपस फ्रांस की वेबसाइट है। तो इस पे इन्होंने दिया है कि आप जो है कैसे अप्लाई कर सकते हो। So this is for the Indian students who are applying from India. तो ये मैं आपको जो है आपको दिखा दूँ ये प्रोसीजर, इसका प्रोसीजर क्या है। तो मैं अपना जो है मार्कर सिलेक्ट करता हूँ। तो हियर अभी आप जो देख रहे हो, तो पहले आपको सबसे पहले जो है कैंपस फ्रांस पे जो है इनकी एक वेबसाइट है, उस पर आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा और उसमें जो है आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। और उसके बाद जो ये मतलब फर्स्ट स्टेप हुआ उसका, और दूसरा जो उसमें जो फिर process है कि वो फॉर्म आपको फिल करना है, उसमें जो है अपना एकेडमिक रिकॉर्ड, लैंग्वेज स्किल और सी वी एस ओ पी डालना पड़ता है और आपको अपनी सबमिट फ़ाइल जो है सबमिट करनी पड़ती है। और उसके बाद जो है आपका कैंपस फ्रांस जो है आपकी फ़ाइल को चेक करती है, रिव्यू करती है और जो है उसके बाद आपको एक अपॉइंटमेंट डेट मिलेगा और उस अपॉइंटमेंट डेट के बाद आपको जो है कैंपस फ्रांस की जो है फ़ी पे करनी होती है, तो वो अराउंड है सिक्सटीन थाउजेंड जहाँ तक मुझे याद है। और जो है उसके बाद जो है आपका इंटरव्यू होगा, तो वो जो है आपका इंटरव्यू करेंगे। तो इन सब चीज़ों का मतलब ये है कि कैंपस फ्रांस आपको फाइनली एक एन ओ सी देती है और वो जो है वो एन ओ सी जो आप लेके जा वी एफ़ एस में जाओगे और जहाँ पे आपको visa अपॉइंटमेंट होगी। तो this is the basic process. तो यहाँ आपका एकेडमिक इंटरव्यू होगा और इस इंटरव्यू में पूछा जाता है कि मतलब आप फ्रांस क्यों जाना चाह रहे हो और, और आपको ये जो आप प्रोग्राम आपने सिलेक्ट किया है और यहाँ जिस प्रोग्राम में आप सिलेक्ट हुए हो जिसके लिए आप जा रहे हो, तो वो जो है आपसे आपके कोर्स से कैसा रिलेवेंट है, तो ये आपके लिए मतलब क्या वैल्यू ऐड करेगा, तो ये चीज़ें आपको पूछी जाती है। एक बेसिक सा होता है ये, मतलब कोई हार्ड एंड फास्ट इंटरव्यू नहीं है। तो ये जो इसमें लिखा है कि आपको क्या पूछा जाएगा, रीजन्स फॉर चूज़िंग फ्रांस और जो है जहाँ पे आपको एडमिशन मिला है वहाँ पे क्यों जाना है। तो ये जब इसके बाद आपको एन ओ सी मिलेगी तो आपको फिर जो है ऑनलाइन visa एप्लीकेशन के लिए जो है आपको अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी वी एफ़ एस फ्रांस से, और उस उसके लिए जो है उन्होंने ये वेबसाइट दी हुई है। तो ये जो है तो visa process के लिए आपको इस वेबसाइट पर रजिस्टर करना पड़ेगा। तो इसके बाद जो है आपको जो सारी process इस पे भी दी हुई है, आपको वैसे ही जो है अपने डॉक्यूमेंट्स सब सबमिट करने पड़ेंगे, फ़ोटो कॉपीज़ और जो है ये मतलब इसके बाद प्रोसेस है, जब आप जो अपॉइंटमेंट मिलेगी तो उसके बाद जो आप वी एफ़ एस फ्रांस जाओगे तो वहाँ पे आपको अपने डॉक्यूमेंट फ़ोटो कॉपीज सबमिट करनी है और उसके बाद आपको जो है अपना पासपोर्ट भी वहाँ पे जमा करवाना है और आप उसके बाद आपको वहाँ पे जो है आपकी बायोमेट्री होगी। तो उसके जो फिर फाइनली जो है आपका कुछ दिन मतलब मान लीजिए आपको वेट करना है और उस वेट करने के बाद जो है आपको कुछ दिन मतलब ये डिपेंड करता है कि मतलब नॉर्मली एक हफ़्ते में मिल जाता है वीज़ा, बट समटाइम्स कभी कभी डिले भी हो जाता है। ये कभी मतलब डिपेंड करता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स में क्या है। तो सबसे जो है आपको वहाँ पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं वीएफएस के लिए। जब आप वीएफएस में अपॉइंटमेंट लेते हैं तो आपको कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। सबसे पहले तो आपका वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए और दूसरा cover letter, but it's optional, और तीसरा है सबसे मेन जो है proof of funding. Proof of funding आपको दिखानी पड़ती है कि आप जो है एक मिनिमम होता है इनका कि पेरिस में है 800 euro per month and in other cities it's around 615 euro, 15 euros I as far as I remember. मतलब ये आपको दिखाना पड़ेगा। तो आप जो है जिसकी स्कॉलरशिप मिलती है तो वो जो अपना स्कॉलरशिप लेटर ऐड करेगा और जिसको स्कॉलरशिप नहीं होती है तो वो जो है अपना बैंक अकाउंट नंबर जो है और उस पर मतलब वो लास्ट थ्री मंथ समरी देनी पड़ती है I guess. तो वो मतलब एट द एंड उसका यही मतलब है कि आपको प्रूफ ऑफ फंडिंग कि आप जो है वहाँ एक साल के लिए जाओगे तो आप वहाँ पे रह सकते हो कि नहीं। और तीसरी जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो है proof of accommodation. You need to show them that you have some sort of accommodation. तो कुछ लोग जो है फिर मिनिमम uh, तीन महीने का जो है एयरबीएनबी से कुछ जो है करवाते हैं, वो मतलब जिनकी अकोमोडेशन नहीं होती, पर generally for scholarship students they have some sort of accommodation. तो उनको यूनिवर्सिटी क्रूज अकोमोडेशन प्रोवाइड करती है या उनको हेल्प करती है अकोमोडेशन में, बट ये है कि आपको अकोमोडेशन प्रूफ चाहिए होता है। And then medical insurance, but I guess like this one they have added this as an optional. मेरे टाइम पे मेडिकल इंश्योरेंस एज सच नहीं था। And then flight ticket, flight ticket भी ऑप्शनल होती है। Flight ticket is optional, medical insurance is optional, but there is something called I guess it's travelling insurance. तो उसमें जो है आप कोई भी फॉर्मेलिटी के लिए कोई सस्ता वाला जो है, जनरली हम बजाज से लेते थे रिलायंस का, तो जो है आप वो इंश्योरेंस लेना पड़ता है। बस ये है, ये यही है एट द एंड मतलब इसका जो है visa process. तो अब आपको मैं दिखाता हूँ कि जो ये कैंपस फ्रांस में एक झलक दिखाता हूँ कि कैसे आपको रजिस्टर करना है। तो यहाँ से जाके आपको दिख रहा होगा, ये मैंने इनकी वेबसाइट ओपन की है। तो ये जो ये वाला पोर्शन है, यहाँ पे यहाँ पे जो है आपको लॉगिन करना है, मतलब यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से जो है आपको यहाँ पे अभी इसमें कुछ एरर दिखा रहा है, बट यहीं पे जो है यही वेबसाइट है जहाँ पे आपको रजिस्टर करके और यहीं से आपको अपनी प्रोसेस शुरू करनी है। तो बस यही है, यही है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट्स में लिख लीजिए, तो मैं जो है आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। तो जाने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि मैं इस वीडियो के साथ एक डिस्क्रिप्शन में जो है एक गूगल ड्राइव की लिंक आपको सेंड करूँगा, जहाँ पे आपको ये एक ebook मिलेगी। तो ये एक मेरे दोस्त ने बनाई है, तो इसमें सारी चीज़ें दी है कि आपको फ्रांस में आने के लिए एडमिशन से लेके पूरा जो है स्कॉलरशिप से लेके वीज़ा तक सारे सारे स्टेप्स दिए हुए हैं। वन बाय वन सारे स्टेप्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। और जो है सारी ये काफ़ी अच्छी ebook है, काफ़ी खूबसूरत है और जो है step by step इसने सारी प्रोसेस बता दी है। तो जिसको भी यहाँ पे आना है तो एक बार इसको पढ़ लीजिए। जैसे यहाँ पे इसने जो है एक्सपेंसेस लेटर जो होता है कि आपको प्रूफ ऑफ फंडिंग देनी पड़ती है, तो उसमें एक्सपेंसेस लेटर जो है एक बनानी पड़ती है आपको कि आप कैसे मैनेज करोगे वहाँ पे एक्सपेंसेस। तो ये इसने सारा कुछ अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो ये सारी चीज़ें जो है प्रूफ ऑफ अकोमोडेशन कैसे दोगे और जो है यहाँ पे फिर अकोमोडेशन कैसे ढूंढोगे, सारी वेबसाइट्स इसने दी है कि और भी कुछ डॉक्यूमेंट आपको जो है बनाने पड़ते हैं यहाँ के लिए, जैसे वीज़ाले और वो सब प्रोसेस इसने इस पर डिटेल्ड वे में आपको बताई है। ओके, शुक्रिया।